हेलो दोस्तों, आजकल हमारे देश में corona virus के चलते लॉकआउट लगा हुआ है, कोरोना बंदी चल रही है। विश्व इस बीमारी से जूझ रहा है। विश्व के कई मुल्कों में corona virus की महामारी के कारण हजारों लोगों की जानें जा चुकी हैं। इस कोरोना बंदी के समय में बाजार में कई अफवाहें भी corona virus को लेकर फैल रही हैं। इस हालात में Avyud एकेडमी ने यह अपनी जिम्मेदारी समझी कि वो सटीक और ऑथेंटिक जानकारी लोगों तक पहुंचाए और इसी को ध्यान में रखते हुए Avyud एकेडमी ने एक सीरीज ऑफ वीडियो बनाने की कोशिश की है या हम लेकर आ रहे हैं, जिसमें हम आपको बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्स से आपको बताएंगे कि corona virus क्या है, corona virus से बचाव कैसे किया जा सकता है, इससे क्या-क्या बीमारियां होती हैं। तो आप हमारे इस पूरे सीरीज़ को ज़रूर देखें ताकि आपको ऑथेंटिक जानकारी मिल सके। हम इस वीडियो में आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों में बताएंगे, यानी कि जो हम ऑथेंटिक जानकारी अंग्रेजी में हासिल कर रहे हैं उसको साधारण हिंदी भाषा में भी आपको समझाने की कोशिश करेंगे ताकि आप आसानी से उसे समझ सकें और अफवाहों से बचे रहें। तो दोस्तों, बस आप हमारे साथ अंत तक इस वीडियो के बने रहें ताकि आपको सही और सटीक जानकारी, ऑथेंटिक जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहला सवाल ये उठता है कि what is corona virus? Corona virus है क्या? तो who की जानकारी के अनुसार corona viruses are a large family of viruses which may cause illness in animals or humans. In humans, several coronaviruses are known to cause respiratory infections ranging from the common cold to more severe diseases such as Middle East Respiratory Syndrome and severe acute respiratory syndrome. The most recently discovered coronavirus causes coronavirus disease, which is known as COVID-19.
दोस्तों, अगर हम इसे आसान हिंदी भाषा में समझने की कोशिश करें तो इसका मतलब ये है कि कोरोना वायरसेस का एक बड़ा परिवार है या एक कोरोना वायरसेस का एक बड़ा समूह है, जिसमें कि वर्तमान का कोरोना वायरस भी एक सदस्य है। कोरोना वायरसेस के कारण या उनके इन्फेक्शन के कारण जानवरों और मनुष्यों में जो है श्वास से रिलेटेड यानी रेस्पिरेटरी से रिलेटेड बीमारियां फैलती हैं। ये बीमारियां जो श्वास से रिलेटेड हैं, ये मनुष्यों में साधारण सर्दी से लेके यानी common cold से लेके सीवियर डिजीज यानी कि गंभीर बीमारी, जिसको हम Middle East Respiratory Syndrome और सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम कहते हैं, तक होता है। आजकल जो कोरोना वायरस के चलते बीमारी फैली है उसका नाम है covid-19। अब दोस्तों, जो दूसरा सवाल हमारे मन में आता है वो ये आता है कि ये covid-19 नामक बीमारी है क्या? What is COVID-19? तो who की जानकारी के अनुसार COVID-19 is the infectious disease caused by the most recently discovered coronavirus. This virus and disease were known, were unknown, माफ कीजिएगा, before the outbreak began in Wuhan, China in December 2019. यानी कि covid-19 जो है वो सबसे हाल में ही खोजे गए कोरोना वायरस के कारण फैला है, यानी कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण यह रोग फैला है। यह नया वायरस की बीमारी जो है वो दिसंबर 2019 से चीन के wuhan शहर से फैला। उसके पहले ये कोरोना वायरस, जिसके कारण covid-19 नामक बीमारी अभी विश्व में फैली हुई है, जिससे हजारों जाने जा रही हैं, वो अज्ञात थी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको इन दो सवालों का जवाब मिल गया होगा। और आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज़ हमारा वीडियो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे इस सीरीज़ का वीडियो सबसे पहले मिल सके। इसके अलावा आप हमारा वीडियो और लोगों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि उनको भी ऑथेंटिक और सटीक जानकारी कोरोना वायरस पे मिल सके। हाँ दोस्तों, आप इसे लाइक करना और कमेंट करना कतई ना भूलें, ताकि हमें भी आपके विचारों की जानकारी मिल सके।